तो लाश्ट वी सोट हमने देखा था कि सावचे ने यामा की डिसाइबल को मार मार के सुझा दिया था तव इस डिसाइबलों बचाने के लिए यहां भी कोई परसन अब पॉर्टल ओपेन करता हुआ आ जाता है और ये परसन कोई और नेबल की खोद यामा था जो अब अपने पॉर्टल से बाहर आते इसी दिन दोनों के सामने आ जाता है तव इसे देखते मावचाव क्या दा है कि यामा आखिर तुम्हानी हिमत कैसे मेरे सीटी में एंडर करने के मैंने पहली काईख में तुम्हें और तुम्हारे लोगों को देखना भी पसंद नहीं करता जिसपास साशेन भी अभी आमा की और देखते हुए क्यादा कि वो तो ये है यामा जिनना इसकी वारे में सुनाए उतना कमीना तो ये सगल से लग भी रहा है तब अभी आमा की यादा ही मावचा मुझे तुमसे कोई प्राब्लम नहीं है और ना ही मैं तुम्हारे से बेल्ट एक साथ यहां पर जाम लगाने आया हूँ मुझे बस ये बास्टर्ट लड़का चाहिए अगर तुम बीच में नहीं आओगे तो फिर ये मामला बहुत ही साथ इसी निपड़ जाएगा तब साशेन अब इसकी और देखते हुए अपनी मन में सोचता है कि मैंने एकस्पेक्ट नहीं किया दिप्रसनली आमा इतनी जल्दी आ जाएगा और फिर कोई और परसन भी यहाँ पे आते हुए किया दा कि क्या बात है आज तो वाइन सीडी मुझे गौड़ी गौड़ दिख रहे है तब इतना कहती अब एक जोड़ार लाइटिंग साथ यहाँ पे एक और गौड़ की एंट्री होती है चो कि यह बाली थे यह भास देवे मावशाव से कहता है कि कैसे वाइन गौड़ देखो आज़ फिर से तुम्हारे साथ दो दो पैंग लगाने आ गया जिसवा मावशावी बहुत हो देवे मोश्न वैलकम ब्रदर बाली कहता है और फिर मावशाव कहादिक ब्रदर तुम्हें देखकर काफी अच्छा लगा क्योंकि कुछ मनुस लोग तो बिन वुलाए ही यहाँ पे आ गये है तब यामा को देखते बाली उपने रेच में आते हैं कहादा है कि तुम्हें यहाँ पे क्या कर रहे हो नहीं तो फिर से तो खमन नहीं हो रहागी तुम्हें अकेले गौड हो जिसवेरा बाली को देखे यामा अपनी मन में कहादा है कि यहाँ पे कैसे आ गया उस बेड़े मावशाव को डिफीट करना मेरे लिए कोई बड़ी बात नहीं थे लेकिन यह बाली इसकी फिजल बाड़ी बहुत ही स्ट्रॉंग है मुझे डर है कि अगर मैं इन दोनों के साथ फाइट करू तो साथ यह लोग मुझे डिफीट कर सकते है और यहीं सोचकर यामा भी इन दोनों कहादा है कि आज तुम मैं जा रहा हूँ लेकिन आखरी से लड़के को तुम लोग अव तक बशाते फिर होगे जिस वरा इतना कहाद है यामा अपने डिसाइबल साथी हाँ से निखल जाता है तब बाली आप साथ होते हैं कि कि इतना बोरिंग का नवर्सेसन था जिस वरा इतना कहाद है कि इस वरा इतना कहाद बाली आखरी जाँ साथी है टाइप का आदमी है क्या हो मेरी एंटी सब को बदा कि मेरी हेल्फ कर रही है या फिर मेरी खिलाब कोई सडी अंदरस रहे हैं जो भी हो मुझे एक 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 कदम फूफू के उठाना होगा तो अब माशाओ क्या देग ब्रदर बाली वो यामा तो गया शली अब हम लोग साथ मे बाली इन दोनों भी लेकि अब अंदर की उठाती है कि चलो पहले पीते हैं उसके बाद ही बात करेंगे तब अब सीचेंज होता है हम यामा के उड़न खडूला को देखते हैं जहां पर यामा बहुत दीग उस्से में किया था क्या कि आकि रुमापी बाली क्यूं आया था क लेकि ना कि टॉक की गोड़स उसलर के असाथ क्यों दे रहे हैं क्या सैंस्वी कॉंडिनेट में कुछ ऐसा होने वाला है जिसकी खबर हमें नहीं तो अभी डिसाइबल अचानक से हसते हुए क्या था कि यामा आप जा कि तुम्हें सहीचीज समझ में आ रही है लेकिना के ल आए हो क्योंकि उन दोनों गोड़ की वैसे मुझे लड़के को नहीं ला पाए जिसवर ये लड़का क्या दा कि वैल पहले में अपना फेस चेंज कर लेता हूँ और इतना क्याती है ये लड़का जो कि रियल्टी में हंडिट फेस से सराक्षसा है ये यामा की तरह ही अपन बर भर वशार नहीं कर सकता तव हंडिर फेस चाहँ अपनी फेस वसाचन की फेस में शेंज कर लेता है और फिर हंसती हुए क्या ये ठीक है जिस पर यामा बहुत ही उसस सीधे से गले को दबूच लेता है और पिर बहुत इरिटेट होती हुए क्या तुम ये सब मजाक लग रहा है तब राज्टा क्यादा की नहीं दरसली बंदा बहुत ही हैंडसम है इसलिए सोजा कि एक बार इसके फेस को भी ट्राइ करो जिस पर राज्टा अपने रियल फेस में आते हुए क्यादा की ब्रदर सांत हो जाओ अब मैं तुम्हें वो सारी चीज़े बताता हूं जो मुझे पता चली है तब अब सीचेंज हो दा रिधर हम इन तीनों को देखते हैं जहां पर बाली अब बहुत ही खुस होते हुए कि आज मैं कितने दिनों के बाद इतने चैन से पी रहा हूं वाके में भाई उक साथ बेट अगर ये बात साचे तुछलो आज़ाओ दू-दू हाथ हो जाए क्योंकि मैं भी एक फिजिकल कर्णिवेटर हूं और फिजिक साथ ही एपिसोड यहीं पर खत्म होता है झाल